हलो गईज, आप सभी साथ्यों को स्वागत है, आपके अपने यीटूब चैनल टॉपश इंट्र तो बिहार सिक्षक भरती की जो आनलाइन आवेदन है उसको लेकर के बहुत सारी समस्याई आ रही है और आप सभी लोग बार-बार मुझसे इंस्टाग्राम पर जो है एक कोश कल मुझे मैसेज करेंगे और अगर आपको फॉर्म भरना है तो आप कौन से तरीका अपना सकते हैं जिससे आपका फॉर्म बर जाए तो वीडियो को स्टाट करें उससे पहले आप लोग अगर विहार सिक्षक भरती से जुड़ी हुई सारी इंपॉर्मेशन पलपल की बादें तो चलिए श्टाट करते हैं वीडियो को सबसे पले तो हम बात करते हैं कि क्या इसकी जो लास्ट डेट है क्या वो बढ़ेगी तो फिलाल मैं आपको बता दूँ कि बिहार की तरफ से एक अपडेट आई थी कल के ही में जिसमें बिहार एक्जाम डेट को लेकर BPSC के संग्यान में है क्योंकि BPSC के तरफ से आज भी एक न्यूज पेपर में एक अपडेट आया था एक एडिटोरियल छपा होता जिसमें यह बताया गया था कि जो यहां पर बहुत सारे चात्र जो है अचानक से फांबारना शुरू कर दिये इसलिए साइट जो एकदम से क्लैस हो चुकी है तो आपको मैं बता दूँ कि इस वज़ा से BPSC के संग्यान में है कि साइट नहीं चल लिए इसलिए आपकी जो लास डेट है उसको बढ़ाया जाएगा लेकिन मैं फिर कहा रहा हूं मैं सजेस्ट कर रहा हूं कि आप लोग लोग लास डेट बढ़ने का इ करिये तो फ़ाम आपका भरा जा सकता है बहुत साए लोग लोग नहीं हो रहा लेकिन अगर आप बार बार ट्राइ करते हो तो आपका लोग इन किया जा सकता है फिलाल लास डेट के मारे में बता दूं कि यगर बढ़ेगी तो ज़्यादा नहीं बढ़ेगी तो पांच शे लेकिन बारा के बाद उमीद कम रखना इसलिए मैं कहा रहा हूं कि आप लोग आनलाइन अविदन कर दो बहुत ज़्यादा जरूरी है अभी आठ तारीक है अभी भी पांच दिन का समय है आठ नो दस ग्यारा बारा पांच दिन के अंदर आप लोग फार्म को भर सकते हैं बाक जल्दी आपका साइड जो है चलने लगे तो फिलाल आप लोग अगर फार्म बढ़ना है तो रात में आप लोग फार्म भर लीजिए मैं यहीं सजेस्ट करूँगा आपको बाकि लास्टेट बढ़ेगी तो बहुत थोड़ी बढ़ेगी तो इसले लास्टेट बढ़ने की जादा जादा जो है को सिस मत करिएगा और जादा चांस है भी ने लास्टेट बढ़ने की ठीक है तो यह आज की अपडेट वीडियो अच्छे लेगे तो लाइक करें और चैनल परने सब्सक्राइब करें